मोदी जी की कौम कि जो मेरी बिरादरी है, उन्होंने कौम नहीं बिरादरी शब्द उपयोग किया था। और कहीं कहीं ऐसा भी आता है कि हमने दुश्मन आक्रांता जो थे, जो इस देश के ऊपर बहुत समय तक राज करने करते यानी करते करते हमको जिन्होंने दबा के रखा था, हमारे ऊपर अत्याचार होते थे, ऐसा एक अपना इतिहास है। धीरे धीरे संघर्ष करते करते देश आजाद हुआ। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आजाद हुआ, कई सरकारें आई कई गई। और मैं उस बात, जिस बात की ओर उल्लेख करना चाह रहा हूं, वो जब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बने नहीं थे, उसके कुछ समय के पहले उनसे कुछ लोगों ने पूछा कि अब देश के आप प्रधानमंत्री तो बहुत जल्दी बनने वाले हैं, एक आध साल के अंदर बन जाएंगे, वातावरण ऐसा बन गया था। उनसे पूछा गया कि जब आप प्रधानमंत्री बनेंगे तो आपकी प्राथमिकताएं क्या होंगी। अब हम सब जानते हैं सरकार में, सरकार चाहे प्रधानमंत्री हो, मुख्यमंत्री हो, मंत्री हो, सांसद, विधायक, जो एक सामान्य चलता आता है कि जो जनता की अपेक्षा, लोगों की अपेक्षा होती है, वो आएंगे, विकास करेंगे, हमारे यहाँ सड़कें बनेंगी, स्कूल बनेंगे, गलियां नालियां बनेंगी, तालाब बनेंगे, हमारे अस्पताल बनेंगे, हमारे कोई कारखाने लगेंगे, नौकरियां होंगी, जहाज बनेंगे, रेलवे लाइन बनेगी, सब ये विकास की बातें सामने आती हैं। लेकिन मोदी जी ने इन सब बातों का उत्तर उस समय ऐसे नहीं दिया। दे सकते थे जवाब कि मैं आऊंगा तो इतने बड़े बड़े कारखाने ये खुल जाएंगे, कोई बड़ा उद्योग लग जाएगा, कोई हम निवेश ले आएंगे, कुछ भी कह सकते थे। लेकिन उन्होंने कहा, देखिए मेरी जो कौम है, मोदी जी की कौम, कोई जाति के नाते से नहीं कहा उन्होंने। उनकी कौम कौन सी? उनकी कौम है ये जो राजनीतिक नेता हैं, ये वास्तव में उन्होंने उससे उस तरफ इशारा किया कि जो मेरी बिरादरी है, उन्होंने कौम नहीं बिरादरी शब्द उपयोग किया था, तो जो मेरी बिरादरी है, इस बिरादरी की छवि ये बहुत धूमिल हो गई है, इस बिरादरी की छवि मैंने अच्छी करनी है, सुंदर करनी है, विश्वसनीय करनी है, कैसे ईमानदार नेता खड़े हों, मेरे सामने ये चैलेंज है। बोलो चैलेंज था कि नहीं है? जिनको लगता ही चैलेंज था कि नेता कहते ही आदमी बिदक जाता था, क्या कि नेता जो है राजनीतिक नेता होते हैं जो भ्रष्टाचार करते होंगे, जो कहीं गलत काम करते होंगे, जहां जनता को दुख पहुंचाते होंगे, यानी गलत शब्द बहुत ज्यादा मैं बोल भी नहीं सकता मंच पर, ऐसे शब्द लगाए जाते थे। तो क्या कोई नेता ईमानदार नहीं हो सकता क्या? कोई अच्छा आदमी नहीं हो सकता क्या? अगर नेता अच्छे होंगे तो समाज भी अच्छा होगा, ऐसा उनकी धारणा थी। उन्होंने ये चैलेंज बताया था और इस चैलेंज के बाद आज हम सबको अभिमान स्वाभिमान है कि आज देश में अच्छे लोग भी राजनीति में आने लगे हैं।